Hello friends, आपका mamta jiya creativity चैनल में बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगी मेरे ब्लाउज़ का कलेक्शन जो कि मैंने खुद ही डिज़ाइन किया हुआ है, जिससे आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है। उससे आप अपना ब्लाउज़ डिज़ाइन करवा सकती हैं। डिज़ाइन आइडियाज़ मैं आपको ऐसे दूंगी जिससे आप अपने ब्लाउज़ डिज़ाइन करवा सकती हैं। आप अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।
देखिए, मैंने ये गोल्डन कलर का नेट का कपड़ा लिया हुआ था। इसमें मैंने शाइनिंग वाला अस्तर लगाया हुआ है और पीछे दो डोरी लगाई हुई हैं। इसमें हुक्स वगैरह नहीं लगाई हुई हैं। ये, ये इसके डोरी के लटकन भी मैंने खुद ही बनाए हुए हैं लेज में से, और ये लटकन वाली लेज मैंने परचेज़ की थी जो इसमें लगाई हुई है। ये फ्रंट भाग है, प्रिंसेस कट मैंने आगे से बनाया हुआ है और ये बहुत ही सुंदर दिखता है पहनने के बाद। नेक्स्ट है ये वेलवेट का ब्लाउज़। मैंने वेलवेट का कपड़ा लेकर ये ब्लाउज़ बनाया हुआ था। बैक पार्ट इसका ये है और इसमें मैंने लटकन लगाए हुए हैं और गोल्डन पाइपिंग परचेज़ करके लगाई हुई है। और फ्रंट से कुछ ऐसा है। ये फ्रंट पे मैंने चौड़ी वाली लेस लगाई हुई है जिससे काफ़ी अच्छा लुक आता है। और मैंने ये बैक पे भी लटकन लगाए हुए हैं, फ्रंट पे दो टाइप की लेस लगाई हुई है। ये थर्ड ब्लाउज़, इसमें मैंने आगे से तो ये सिंपल है पर पीछे से बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश है। एक छोटी सी डिज़ाइन की वजह से ये बहुत स्टाइलिश हो गया है। पीछे का लुक बताती हूँ आपको। ये इसमें पीछे नोट लगाया हुआ है मैंने रॉड, इससे ये बहुत ही स्टाइलिश लगता है। इसमें डोरी भी मैंने कपड़े की ही यूज़ की है, अलग से परचेस नहीं की है। ये अच्छा दिखता है पहनने के बाद। ये देखिए, इसमें ये इस गोल्डन ब्लाउज़ में ऐसी एम्ब्रॉयडरी आई थी तो उसी हिसाब से मैंने आगे का नेक बनाया है और स्लीव्स को डिज़ाइन किया हुआ है, उसमें भी एम्ब्रॉयडरी आई थी। और इसके बैक पार्ट को मैंने बहुत ही अच्छा लुक दिया है। मैंने ग्रीन कलर की लेस अलग से परचेज़ की और अलग से मैंने इसकी पाइपिंग बनाई, लटकन भी लगाया अलग से ताकि ये अच्छा लुक दे। पहनने के बाद बहुत अच्छा लुक देता है, डायमंड शेप का नहीं किए। और ये मैंने इस ब्लाउज़ की नेक पर मैंने मोती की लेस लगाई हुई है जो कि पूरे ब्लाउज़ को एक अलग ही लुक देती है। आप इस तरह किसी ब्लाउज़ में लगा, आप किसी भी ब्लाउज़ में ये मोती वाली लेस लगा सकती हैं जिससे वह बहुत ही अच्छा लगेगा। ये पीछे का नेक मैंने मटका नेक बनाया हुआ है और इसमें अलग से लटकन लगाई हुई है। ये देखिए, ये कॉलर वाला ब्लाउज़ बनाया है मैंने। इसकी नेट मैंने अलग से परचेज़ की थी और जो ब्लाउज़ के पीस में जो लेज आई थी वो मैंने स्लीव में लगाई हुई है। और ये जो इसकी कॉलर है, ये कस्टमाइज है, इसे हम निकाल भी सकते हैं और जब कॉलर वाला पहनना हो तब लगा सकते हैं, निकाल भी सकते हैं। और ये बहुत अच्छा दिखता है, पीछे से बड़ा गला भी होता है और कॉलर भी लगी हुई होती है। ये देखिए, ये एम्ब्रॉयडरी वाला ब्लाउज़ था मेरा। इसमें जिस तरह से एम्ब्रॉयडरी आई थी उसी टाइप का मैंने गला बनाया हुआ है। स्लीव में इसके एम्ब्रॉयडरी नहीं आ रही थी तो साइड में से कपड़ा लेकर मैंने इधर जॉइंट किया है स्लीव में, तो इससे ही अच्छा लुक दे रहा है। आगे फ्रंट ओपन ब्लाउज़ बनाया हुआ है मैंने। दोस्तों, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें। आगे मैं ऐसी और भी वीडियो लाती रहूँगी। मेरे पास कई ब्लाउज़ हैं, एक एक वीडियो में बताना पॉसिबल नहीं है, इसीलिए वीडियो का second part भी मैं बनाऊंगी। उसमें मेरे और ब्लाउज़ के कलेक्शन को बताऊंगी जो कि मैंने ही सिला है, डिज़ाइन किया हुआ है। ये ब्लाउज़ है, इसमें मैंने अलग से ब्लू कलर की पाइपिंग लगाई हुई है और कपड़े की ही डोरी बना के लगाई हुई है। Thank you video देखने के लिए।